Friend, welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप गूगल क्रोम ब्राउज़र से कोई भी चीज़, कोई भी फाइल या फिर कोई भी मूवी डाउनलोड करते हैं और डाउनलोड करने की स्पीड बहुत ही कम होती है, बहुत ही स्लो होती है, बहुत टाइम लगता है डाउनलोड करने पर, आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र में सिर्फ एक सेटिंग करनी है, जिसके बाद आपकी मोबाइल की स्पीड और आपके गूगल क्रोम ब्राउज़र में कुछ भी डाउनलोड करते हैं उसकी स्पीड काफ़ी स्पीड और काफ़ी तेज़ बढ़ जाएगी। तो कैसे करनी है वो सेटिंग इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गूगल क्रोम ब्राउज़र की डाउनलोड सेटिंग को इंक्रीज करने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा गूगल क्रोम ब्राउज़र में। ऊपर आपको सर्च बार में जाना होगा। सर्च बार में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ऊपर लिखा है क्रोम, क्रोम लिखना है, फिर आपको डॉट लिखना है, फिर स्लैश लिखना है, फिर आपको यहाँ पर लिख देना है फ्लैक्स। जैसे ही देख सकते हैं, जैसे कि मैंने लिखा है क्रोम डॉट्स ये और फ्लैक्स। इसके बाद आपको सिंपली से सर्च में क्लिक करना है। जैसे आप सर्च में क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। ऊपर आपको सर्च फ्लैक्स का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको लिखना है डाउनलोड। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डाउनलोड और सिंपली आप सर्च कर देंगे। जैसे आप डाउनलोड लिख के सर्च करेंगे, थोड़ा सा आपको जाना है नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पैरेलल डाउनलोडिंग का। आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट में क्लिक करना है और यहाँ पर इसको इनेबल कर देना है। इनेबल जैसे ही करेंगे, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा your changes will take effect the next time you release Google Chrome. आपको यहाँ पर रिलॉन्च में क्लिक करना है। जैसे आप रिलॉन्च में क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपकी गूगल क्रोम की जो सेटिंग थी यहाँ से इनेबल हो चुकी है। इसके बाद आप कुछ भी डाउनलोड करेंगे, यहाँ से स्पीड आपकी बढ़ जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी है enable parallel downloading to increase download speed Mac, Windows, Linux, Chrome OS या फिर एंड्रॉयड। यहाँ से आपकी Download Speed बहुत ज़्यादा कई गुना बढ़ जाएगी। तो आपको ऐसे अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में सेटिंग करनी है। सेटिंग करने के बाद वहाँ पर आपकी कोई भी फाइल, कोई भी चीज़ डाउनलोड करेंगे, स्पीड आपकी इंक्रीज हो जाएगी। तो आपको ऐसे ही अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र की डाउनलोडिंग स्पीड को इंक्रीज करना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना, चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन घंटी को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.